नमस्कार, मैं संजीव कुमार। आज परातन्त्र साधना पथ, जिसके लेखक हैं महा महोपाध्याय पंडित गोपीनाथ कविराज जी और प्रस्तुति रमेश चंद्र अवस्थी जी की है। इसके कुछ महत्वपूर्ण अंशों को संक्षेप में मैं आपके समक्ष प्रस्तुत करने का प्रयास कर रहा हूँ। ज्ञानगंज के सिद्ध योगी श्री विशुद्धानंद परमहंस देव जी के उपासक हैं। उनकी अवधारणा थी कि मनुष्य देह में जब तक मनुष्यत्व की प्राप्ति नहीं होगी, तब तक पूर्ण ब्रह्म अवस्था की प्राप्ति असंभव है। देवता या ईश्वर की समकक्षता पाना मनुष्य का उद्देश्य नहीं है। बाबा ने नर देह में अवस्थित हो चिरकाल तक साधना की। उनका लक्ष्य था किस प्रकार नर देह मृत्यु वर्जित होकर चिदानंदमय नित्य देह में परिणित हो सके। स्वनाम धन्य विश्व विश्रुत मनीषी पंडित गोपीनाथ कविराज जी को बाबा विशुद्धानंद का अन्यतम शिष्यत्व प्राप्त हुआ। सर्वमुक्ति के प्रथम प्रेरक महात्मा बुद्ध की परंपरा में प्रभुपाद जगतबंधु, वामाक्षेपा आदि थे। बीसवीं शताब्दी में समसामयिक अवतार मेहर बाबा, श्री अरविंद तथा कविराज गोपीनाथ का इस दिशा में उल्लेखनीय योगदान है। काया जीव व मन से संबद्ध है। सूक्ष्म मन सुषुम्ना ही कुंडलिनी है, क्षण है। कविराज जी ने 1948 में इसका पूर्वाभास पाकर अखंड महायोग पुस्तक लिखी थी।
शरीर त्याग के दो वर्ष पूर्व 1974 में जब उनसे पूछा गया कि क्षण अवतरण कब होगा, इसके उत्तर में उन्होंने कहा, पुस्तक लेखन के समय आभास मात्र ही हुआ था, परंतु अब मैं प्रत्यक्ष देख रहा हूँ। किसी भी समय क्षण का अवतरण संभव है, मात्र माँ की पुकार चाहिए। तंत्र शास्त्र के अनुसार तंत्र का मूल कोई पुस्तक नहीं है, यह अपौरुषेय ज्ञान है। शिव अखंड सच्चिदानंद ब्रह्म स्वरूप हैं। वे नित्य लीलामय हैं एवं उनका पंचकृत्य अर्थात सृष्टि, स्थिति, संहार, निग्रह एवं अनुग्रह सर्वत्र प्रसिद्ध है। पूर्ण पुरुष अपने को संकुचित कर जीव रूप या अणु रूप में अपने को प्रकट करते हैं। ये चिदणु सृष्टि, स्थिति, संहार के आवर्त में रहते हैं। जब तक अपना आत्मस्वरूप अपरोक्ष रूप से ज्ञात न हो, तब तक इस काल के आवर्त से अथवा सांसारिक माइक व्यापार के चक्कर से स्थायी रूप से निस्तार पाने का उपाय नहीं है। अणुरूपी जीव का मल परिपक्व होने पर पंचम कृत्य परमेश्वर का अनुग्रह प्राप्त होता है। वह जीव भाव त्याग कर शिवत्व की प्राप्ति करता है। इस प्रकार परमेश्वर के निग्रह से जीव का संसार शुरू होता है तथा परमेश्वर के अनुग्रह से संसार से सदा के लिए निवृत्त हो जाता है। क्रम विकास के अनंतर मनुष्य देह प्राप्त होता है। कर्तत्वाभिमान के प्रभाव से भोग शरीर ग्रहण करना पड़ता है। दीर्घकाल तक भोग संपन्न होने पर स्वभावतः वैराग्य उत्पन्न होने पर चित्त बहिर्मुखता का परित्याग कर अंतर्मुख हो जाता है।
तत्पश्चात गुरु शक्ति जीव पर संचारित होती है। जीव भाव की निवृत्ति होकर शिव भाव का उदय ही खट चक्र भेदन का रहस्य है। योगी का पहला कार्य है कि जिस किसी भी प्रक्रिया द्वारा प्राण और मन को संयुक्त करे। इस अवस्था में चित्त शक्ति, मन, प्राण तीनों वस्तुएँ पृथक न रहकर एक शक्ति के रूप में परिणत होती हैं। इसके प्रभाव से खट चक्रों की पचास मात्राएँ नाद रूप में परिणत होकर क्रमशः एक बिंदु में स्थित होती हैं। यही बिंदु भ्रू मध्य में स्थित तृतीय नेत्र रूप बिंदु है। तृतीय नेत्र के उन्मीलित होने अथवा आज्ञा चक्र के खुल जाने पर जीव का, जीव शिव का रूप धारण करता है। इस प्रकार शिव रूप धारण करना एवं काशी में मृत्यु समानार्थक है। इस अवस्था में कर्म क्षय होता है तथा अहंकार नष्ट होता है। इस स्तर पर पहुंचकर ही यथार्थ उपासना का कार्य हो सकता है, क्योंकि शास्त्र के अनुसार ना शिवस्य शिवोपासित रघटते कल्पकोटि भी अर्थात यदि शिव की उपासना करनी है तो पहले स्वयं शिव होना चाहिए। नमस्कार। शेष अगले अंक में। धन्यवाद।